हमारे रहते आप बेरोजगार क्यों हैं?
सरकारी नौकरी की सबसे अच्छी तैयारी, सबसे अच्छे अध्यापक, सबसे कम फीस।
हरियाणा का number one coaching centre ICS.
ICS.
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Sadaknama dot com. इस समय मैं मौजूद हूं सिरसा में और मेरे साथ डबवाली के विधायक हैं अमित सिहाग। हम इनसे चर्चा करते हैं और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हरियाणा विधानसभा में खास करके जो सिरसा की बात करें, जिसकी सीमा पंजाब और राजस्थान के साथ लगती है, वहाँ पे जो पांचों विधानसभा क्षेत्र थे वहाँ पे चिट्टा एक चुनावी मुद्दा रहा और जैसा जैसे चुनाव नतीजे आए तो उसको लेकर के अमित सिहाग हैं, इन्होंने इस चिट्टे को लेकर के विधानसभा में आवाज़ उठाई और अब हम इनसे जानते हैं क्योंकि विधानसभा का सेशन है वो ख़त्म हो चुका है, कहीं ना कहीं दूसरा सेशन आने की अब समय लग रहा है कि दूसरा सेशन आ जाएगा। तो हम इनसे चर्चा करते हैं कि कितना चिट्टे को लेकर काम हुआ और इन्हीं के विधानसभा क्षेत्र का गांव है देसूजोधा, जिसको लेकर के काफ़ी बवाल मचा विधानसभा में भी, मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने भी काफ़ी कुछ कहा। हम इनसे चर्चा करते हैं। अमित जी, चिट्टे को लेकर के आपने आवाज़ उठाई और कुछ और भी इशू थे डबवाली को लेकर के, क्या लगता है इस सरकार में आपने आवाज़ उठाई, कहीं ना कहीं उस पर काम होगा? चिट्टे को लेकर के हम बात करें, कितना प्रोग्रेस कितनी लग रही है?
देखो, सबसे पहले तो मैंने इस बात पे हमेशा एक बात रखी है कि राजनीति से ऊपर उठकर इस ये मुद्दा सही मायने में आज की तारीख में बहुत ही गंभीर मुद्दा है, जो युवा जिस तरीके से जवानी बर्बाद हो रही है और जो नारा भी हमने चुनाव में दिया था, तो उस नारे को लेकर चले थे और उस पर पूरा प्रयास मेरी तरफ से शुरू हुआ है। मैं इसके लिए शासन और प्रशासन को भी धन्यवाद करूंगा जिस तरीके से मेरी मांग पर उन्होंने देसूजोधा में पुलिस पोस्ट की स्थापना करने का काम किया है। तो आने वाले समय में मैंने उस दिन देखकर भी आया था, जायज़ा भी लेकर आया था और एसपी महोदय से भी मुलाकात हुई, तो वहाँ पे उन्होंने तकरीबन तकरीबन जगह भी निर्धारित कर ली है पंचायत घर में देसूजोधा में पुलिस पोस्ट की स्थापना होगी। मगर ये एक शुरुआत है। मैं मानता हूँ सही मायने में इसमें पूरी तरीके से हमें सफलता हासिल करने के लिए एक जन भागीदारी की भी आवश्यकता है। जो मैंने अभी जैसे अपना धन्यवादी दौरा भी शुरू किया, तो उसके अंदर भी मैंने जिस गांव में गया हर किसी को ये बात रखने का प्रयास किया कि आप लोगों में से जो ऐसे सूझवान और ऊर्जावान युवा साथी हैं वो भी अपना, चाहे वो युवा क्लब के साथी हों चाहे दूसरे युवा साथी हों, मिलकर आएँ और हम कहीं ना कहीं एक सामाजिक अभियान को चलाने की भी आवश्यकता है। उसके अलावा मैंने जैसे सिविल अस्पताल में एक डी एडिक्शन सेंटर की भी मांग रखी है, डीसी महोदय से मैं मिला था और मुझे इस बात की खुशी है, कल भी मेरी एसएमओ साहब से भी बात हुई इसके बारे में और उन्होंने ये बात कही कि भाई हमारी तरफ से निरीक्षण होकर चंडीगढ़ तक वो रिपोर्ट भी भेज दी गई है, तो जल्द ही जल्द उस पर भी काम होने की मुझे पूरी आशा है कि जल्द से जल्द वहाँ पे भी डी एडिक्शन सेंटर होगा। तो इसके लिए मैं सरकार का धन्यवाद करूँगा कि वो जो भी बातें रखी जा रही हैं उसको सकारात्मक ढंग से करने का भी प्रयास कर रही हैं। तो इसलिए बट ये सभी को, सभी पार्टियों को, सोशल संस्थाओं को और जितने भी हमारे जागरूक लोग हैं सभी को मिलजुल कर इसके ऊपर लड़ाई लड़नी पड़ेगी और इसके ऊपर मैं आ, पूरी तरीके से मैं मेरा प्रयास रहेगा कि आने वाले पाँच छः महीनों में कुछ ना कुछ इस पर काबू लाया जाए, किया जाए, इस पर पूरा प्रयास रहेगा।
तो क्या इस बार विधानसभा जो अब धन्यवाद आपका दौरा शुरू होगा, किन मुद्दों को लेकर के और जो जिन मुद्दों को लेकर आप चुनाव लड़े उनको किस तरह से जो उठाया जाएगा, खास करके जो पब्लिक की जो डिमांड्स हैं जिनको लेकर के जो आपके पास जब चुनावी दौर चल रहा था तो लोग डिमांड्स कर रहे थे हमारे इस तरह की दिक्कत है इसको इसको लेकर के, चूँकि सरकार नहीं बनी कांग्रेस की, इकतीस पर सिमट गई, तो उन मुद्दों को लेकर के किस तरह से उनको उठाया जाएगा?
मैं चाहे विपक्ष में ज़रूर हूँ, मेरी हमेशा से ये सोच रही है, जैसे मैं बना हूँ, मैं निरंतर पहले पहले सत्र में विधानसभा में जो दो मुख्य मुद्दे थे जिस पे हमने चुनाव लड़ा, किसानी और जवानी, दोनों मुद्दों पे मैंने अपनी बात रखने का, बुलंदी से बात रखने का काम किया। चाहे चिट्टे की समस्या हो, उसमें मुख्यमंत्री जी के समक्ष उनको संज्ञान में जो बात थी उनको याद भी दिलाने का काम किया कि आपको कार्रवाई करने की आवश्यकता है। उसके साथ साथ जहाँ पर हमने जो जहाँ किसानों की बात है, नरमे की खरीद नहीं हो रही थी, सीसीआई के सेंटर की मांग की थी, और जो इसके लिए भी शासन का मैं धन्यवाद करना चाहूँगा कि वो दो अक्टूबर से, दो दिसंबर से ये उन्होंने सीसीआई का सेंटर भी वहाँ पे स्थापित किया और ख़रीद भी शुरू हुई। तो ये मेरी आवाज़ उठाए, उसका कुछ ना कुछ फ़र्क पड़ा। उसी तरीके से कालवाना खरीफ चैनल की भी मांग रखी थी और डी एडिक्शन सेंटर की बात हो, ट्यूबवेल कनेक्शन की बात हो, अलग अलग मैंने उस समय बात रखी थी। उसके बाद निरंतर मैं लगा हुआ हूँ, जो मुद्दे जो मैंने लेकर गए थे, जैसे मैंने शहर के मुद्दों को लेकर पिछले एक हफ्ते में डीसी साहब, एसपी साहब से मिला, जो ट्रैफिक की समस्या है, उन्होंने आश्वासन दिया और आज की तारीख में आने वाले समय में पुलिस बूथ की जो कंट्रोल, ट्रैफिक कंट्रोल बूथ है बठिंडा चौक पे, उस पर भी स्थापना होने जा रही है और जो राइडर की सुविधा मैंने मांगी थी। उसी तरीके से जब चार पांच मेन अहम मांगे थी जो शहर की, जिस तरीके से सफाई की व्यवस्था के उसके लिए टेंडर होने बाकी हैं, और जो बिजली के लिए स्ट्रीट लाइट के लिए है, अनाज मंडी को, सब्ज़ी मंडी को दूसरी जगह शिफ्ट करने की बात थी। तो तीन चार पाँच मांगे थी, उसमें मैं आज जैसे मैंने जायज़ा लिया एमसी की जो हमारे जो वहाँ पे जो टीम है, जो म्युनिसिपल कमेटी के अधिकारी हैं, उनसे मेरी बात हुई, तो जो स्ट्रीट लाइट के लिए उन्होंने जो एक्सियन साहब हैं वहाँ पर चंडीगढ़ जाकर उन्होंने पूरी तरीके से इसका आगे काम बढ़ाने का भी काम किया, डीसी महोदय ने उनको आदेश दिए थे, और उसी तरीके जो दूसरे टेंडर है। तो प्रयास पूरी की पूरी तरीके से है, जो मुख्य चाहे किसानों की बात हो, चाहे युवाओं के लिए ये जो चिट्टे की समस्या है, इनके ऊपर मांग बात हो, और जो खास करके जो शहर की और बहुत सारी समस्या कई समय से जो काम लंबित पड़े हैं उनको पूरी तरीके से कराने की बात हो, तो उसमें मैं निरंतर मैं काम पे लगा और यहीं पे ये जैसे धन्यवादी दौरा एक तरीके से जनता को धन्यवाद करने के लिए भी है, साथ साथ उनकी जो समस्याएं हैं हर गांव की, उनको भी मैं एकत्रित करके, चाहे जो ताकि पता हो कि जो विधानसभा में बात उठाने वाली बात है वो आने वाले जो हमारा बजट सेशन होगा उसे विधानसभा में उठाएंगे, और जो अधिकारियों या मंत्रियों तक ले जाने वाली बात हो या जहाँ पे सड़क पे जाने की ज़रूरत पड़ेगी तो सड़क पे जाने का काम भी करेंगे।
जी, पिछले दिनों दुष्यंत चौटाला डिप्टी सीएम आपके गांव चौटाला में गए थे, उन्होंने कहा था कि मैं अमित सिहाग जो कि मेरे चाचा लगते हैं, उन्होंने अपनी भाषा में बताया और कहा कि उनसे भी मैं सहयोग मांगूंगा कि वो भी मेरे पास आएँ, मुझसे मिलें और जो काम होने वाले हैं वो डिस्कस करें। क्या लगता है आप जाएंगे, डिस्कस करेंगे उस विकास को लेकर के?
देखो, मैं हमेशा, जैसे मैंने पहले भी एक दिन कहा, मैं मैं मेरे को लगता है कि जो डॉक्टर साहब और मेरी सकारात्मक राजनीति है वो कहीं ना कहीं उससे प्रभावित होकर उन्होंने शायद ये बात रखी और मैं इसको मैं राजनीतिक में एक शुभ संकेत मानता हूँ इस बात को। मैं मानता हूँ हर पार्टी को राजनीति से ऊपर उठकर जब चुनाव आते हैं पाँच साल बाद, उसमें वो राजनीति का समय होता है। पाँच साल हमें जनता की सेवा करने का समय है और वो पाँच साल हम, मैं चाहे जहाँ भी जाने की आवश्यकता हो, चाहे दुष्यंत के पास हो, चाहे मेरे को मुख्यमंत्री जी के समक्ष जाने की बात हो, चाहे अनिल विज साहब के पास जाने की बात है या जितने भी अधिकारी या दूसरे मंत्री हैं उनके पास, मेन मकसद ये रहेगा कि जनता की जो सुविधाएं हैं उनको वो देने का काम करें और जो भी प्रतिनिधि बने हैं, चाहे सरकार में चाहे विपक्ष में, सारे के सारे मिलकर काम करें। तो उन्होंने न्योता दिया, मैं उसका स्वागत करता हूं और ज़रूर मेरे पास तो जैसे मैंने पहले भी किसी एक साथी को कहा था कि मेरे पास एक बड़ी लिस्ट मैं तैयार कर रहा हूँ, तो वो लिस्ट लेकर मैं सभी मंत्रियों के पास भी और अधिकारियों के पास जहाँ आवश्यकता पड़ी जाऊँगा और आशा करता हूँ जो उन्होंने बात रखी है उस पर वो कायम भी रहेंगे।
धन्यवाद, thank you. तो ये थे मेरे साथ डबवाली हलका के विधायक अमित सिहाग, जिन्होंने अपनी बात रखी। हमारे साथ आप लगातार बने रहिए। हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर ये वीडियो आप फेसबुक या ट्विटर पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें। बहुत।